यह सवाला बीजेपी से करिए ना जो लोग 370 के यहां से उडाने के बाद यह दावा कर रहे थे कि सारी मिलिटंसी 370 के साथ जुड़ी हुई है और इसको हटाने के बाद जो है जमू कश्मीर जो है पूरी तरह से यहां यहां पर अमन चाया रहेगा यह सवाला आप उन से करि बड़ेगा और यह साबित हुआ है यह लोग लापरवाही कर रहे हैं यह लोग अपने काम के तरफ ध्यान ही नहीं दे रहे हैं बाकी चीजों में लगे हुए हैं आपके जो आला अफसर हैं उनको काम के तरफ कोई ध्यान नहीं है उनको वालात को सुधारने में जो रोल बीजे पी के तरफ से नहीं ना बीजे पी का ये हकूमत के तरफ से जो है लापरवाई है उसमें तो आप इंकार कर नहीं सकते हो हालाद जो है दिन बदिन और ज्यादा खराब होते जा रहे हैं इसके लिए कसुरवार कौन है जब एक तरफ से जब हमारी हकूमत थी हमारी हकूमत को इन चीजों के लिए कसुरवार ठेराया जाता था ठीक है नब अगर उन हमलों के लिए हम कसुरवार थे तो आज जो हमले हो रहे हैं उनके लिए कौन कसुरवार है जाहर सी बात है ये लोग हैं और उनको हालात सुधारने में जो रोल अदा करना चाहिए वो नहीं कर रहे हैं अब हम यही उमीद कर सकते हैं कि ये जो सीनियर पोस्टों पर बैठे हुए चाहे वो राजभवन हो चाहे वो राजभवन के अडवाइजर हो महरबानी करके अपने एश वाराम को छोड़ें और अपने काम के तरफ जहें ज्यादा तवज्यू दें इस तरह के फैसले हम जैसे लोग नहीं करते इस तरह के फैसले जो है वो बड़े पैमाने पर होते हैं लेकिन इससे पहले भी आपने स्ट्राइक किया, क्या ये हमले रुके, आपने बढ़ चड़के बाला कोर्ट में स्ट्राइक करने का दावा किया, उसके बावजूद जमू कश्मीर में मिलिटनसी खतम नहीं हुई, अगर आप मुझे यकीन दिला सकते हो, कि स्ट्राइक करने क के बाद जमू कश्मीर जो है, वो पूरी तरह से मिलिटनसी से आजाद किया जाएगा, ठीक है न, अब हम भी सुनने के लिए तयार हैं,